हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome to my YouTube channel NursingWithMukesh। तो फ्रेंड कैसे हो आप सब? आशा करता हूं कि अच्छे होंगे, सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, आपकी पढ़ाई बढ़िया चल रही होगी। तो फ्रेंड जैसा कि आप सबको पता है कि पिछली क्लास में हमने, अगर आप कंटिन्यू क्लास देख रहे होंगे तो, नहीं तो आपके कुछ पल्ले ही नहीं पड़ेगा अगर आपने कंटिन्यू क्लास नहीं देखी। अगर आप कंटिन्यू क्लास देख रहे हो फ्रेंड तो आपको बहुत कुछ पल्ले पड़ेगा इन क्लासों से, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड पिछली क्लास में हमने बात की थी पेल्विक ग्रिडल की, ठीक है। मतलब पेल्विक ग्रिडल क्या है आपको पता है, अपेंडिकुलर, अ, स्केलेटल का ही पार्ट है। Pelvic, uh, shoulder girdle plus upper limbs and pelvic girdle and lower limb से मिलके बना है हमारा अपेंडिकुलर स्केलेटल। तो friend upper limbs and shoulder girdle पूरा पढ़ा, और पिछली क्लास में हमने बात की थी पेल्विक ग्रिडल की, जो कि दो इनोमिनेट बोन से मिलके बना हुआ होता है, ठीक है। तो आज हम फ्रेंड बात करेंगे लोअर लिम्स की। किसकी बात करेंगे फ्रेंड? लोअर लिम्स की। तो लोअर लिम्स में कौन-कौन सी बोन्स होती है, जैसा कि आप सबको पता है, मैं दो तीन बार बता चुका हूं, फिर भी मैं आपको एक यहां पे लिख दूंगा तो बार-बार आपका रिवाइज होता रहे। लोअर लिम्स, तो हेडिंग डाल देते हैं फ्रेंड लोअर लिम्स। आज हम बात करेंगे लोअर लिम्स, ठीक है फ्रेंड। लोअर लिम्स हमारे नीचे के लिम्स, ठीक है। तो फ्रेंड लोअर लिम्स की बात करें तो कौन-कौन सी चीजें आती है लोअर लिम्स में, यहां पे मैं लिख देता हूं। फर्स्ट बात करें, फर्स्ट बात करें जैसा कि आप सबको पता है, फर्स्ट में आती है FEMUR BONE। क्या आती है फ्रेंड? FEMUR BONE। और कितनी होती है? एक होती है। उसके बाद नीचे चले पटेला, जिसे नी कैप भी बोला जाता है फ्रेंड। क्या बोला जाता है? नी कैप, जो कि हमारे ये डकनी भी बोलते हैं, जो नी जॉइंट के ऊपर नी जॉइंट को कवर करके रखता है। ये भी कितना होता है? एक होता है, एक पैर में एक होता है। उसके बाद टीबिया, टीबिया एंड फिबुला, इनको एक साथ ही लिखते हैं बट अलग-अलग बोन है। दोनों कितनी होती है? एक एक बोन होती है, टीबिया एंड फिबुला, ठीक है। उसके बाद जैसा कि हाथ में कार्पल बोन थी, यहाँ पे टार्सल बोन। कार्पल बोन क्या करती थी? रिस्ट जॉइंट बनाती थी। टार्सल बोन क्या करेगी फ्रेंड? एंकल जॉइंट बनाएगी। कार्पल बोन कितनी थी? आठ। टार्सल बोन की बात करेंगे यहाँ पे तो टार्सल बोन हो जाएगी फ्रेंड यहाँ पे सेवन। वहां पे कार्पल बोन कितनी थी? एट। यहाँ पे टार्सल बोन कितनी है? सेवन। टार्सल के बाद वहां पे जैसे कार्पल के बाद क्या आया था? मेटाकार्पल। तो यहाँ टार्सल के बाद क्या आएगा? मेटाटार्सल। क्या आएगा फ्रेंड? मेटाटार्सल। मेटाटार्सल। वहां पे कितनी थी मेटाकार्पल? पांच। तो यहाँ पे भी मेटाटार्सल कितनी है? पांच। उसके बाद फेलेंजेज, वहां भी फेलेंजेज बोलते हैं, यहां भी फेलेंजेज बोलते हैं, ठीक है। वो कितनी होती है? फोर्टीन। यहां भी फोर्टीन होती है। जो हाथ की अंगुलियों की बोन है उनको भी क्या बोलते हैं फ्रेंड? फेलेंजेज। कई बार इनको टोज भी बोला जाता है, पैरों की जो अंगुलियां और अंगूठा है उनको मिला के टोज भी बोला जाता है। तो फ्रेंड ये है टोटल हमारी लोअर लिम्स की बोन, जिसमें आज हम बात करेंगे, जिसमें आज हम क्या बात करेंगे फ्रेंड, जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हो, ये है FEMUR बोन। क्या है फ्रेंड? FEMUR बोन। तो आज इसी FEMUR बोन की हम बात करेंगे, ठीक है। FEMUR बोन को क्या बोला जाता है फ्रेंड? और FEMUR बोन को बोला जाता है थाई बोन। इसको थाई की बोन, जांग की बोन भी बोला जाता है इसको। FEMUR बोन को क्या बोला जाता है? थाई बोन, यानी जांग की बोन भी बोला जाता है। ये जो जांग में बोन है ना फ्रेंड, FEMUR बोन। तो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं FEMUR बोन, जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हो फ्रेंड। वैसे तो सबसे लंबी बोन, ध्यान से सुन लेना, सबसे लंबी बोन है हमारे पूरी बॉडी की, और सबसे छोटी कौन सी है? स्टेपीज या स्टेपस। सबसे छोटी स्टेपस है जो कान में पाई जाती है, और सबसे बड़ी है, सबसे बड़ी कौन सी है फ्रेंड? ये FEMUR बोन। और सबसे बड़ी है तो वजन में भी सबसे भारी है, ठीक है ना, वजन में भी सबसे भारी है, ये ध्यान रखना, सबसे लॉन्गेस्ट एंड सबसे हैवीएस्ट वजन में। अब फ्रेंड यहां पे हम बात करें, जैसा कि डायग्राम देख रहे हो आप, इसमें हर पार्ट को हम पहले, जैसे मैं, मेरा जो स्टाइल है पढ़ाने का, मैंने पहले क्या किया था, पूरे पार्ट्स के नाम लिख दिए, कौन कौन से पार्ट, कौन कौन से पार्ट, यहां भी इनको मार्क कर दिया पार्ट में, फिर हर एक की डिटेल में बात की थी। तो आज भी वैसे ही करेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड इस थाई बोन के कौन कौन से पार्ट है वो हम बात कर लेते हैं। फर्स्ट पार्ट की बात करें फ्रेंड, सबसे ऊपर से स्टार्ट करेंगे, ऊपर से लेके नीचे तक। और फ्रेंड एक बात और बता दूं मैं, ये जो डायग्राम दिख रहा है ना आपको femur का, ये पोस्टीरियर साइड का है, पोस्टीरियर मतलब पीछे का। ये वाली femur है, जैसे मान लो ये वाली femur है ना, ये वाली, तो इस पीछे वाली, पीछे वाला पोर्शन है। पीछे वाला पोर्शन क्यों डायग्राम में बताया, उसके भी आगे, उसका भी आगे मैं रीजन बताऊंगा, क्योंकि कुछ ऐसी स्ट्रक्चर है जो एंटीरियरली हम दिखा नहीं पाएंगे, तो पोस्टीरियरली, पोस्टीरियर जो, अ, व्यू है उसमें अच्छी तरह दिख जाती है। तो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं कि इनके कौन-कौन से पार्ट होते हैं। सबसे पहले बात करेंगे head of femur. Head of femur, head of femur कहां है फ्रेंड? ये रहा। ये क्या है? हेड femur का ये हेड है। ये क्या है फ्रेंड? Femur का हेड है, हेड ऑफ femur. ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद नेक, नेक ऑफ femur, ये वाली, ये जो वाली स्ट्रक्चर है ये है नेक। ठीक है, ये वाली जो स्ट्रक्चर है ये है नेक। उसके बाद next structure greater trochanter, greater trochanter and lesser trochanter. कहां कहां है ग्रेटर एंड लेजर ट्रोकेंटर? तो जो ग्रेटर ट्रोकेंटर है फ्रेंड ये रहा, ये इसको तो बोलेंगे ग्रेटर ट्रोकेंटर, और ये वाला पार्ट है लेजर ट्रोकेंटर। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, और कौन सा पार्ट है? और है इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन। इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन कहां पे इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन फ्रेंड? ये जो स्ट्रक्चर दिख रही है फ्रेंड आपको, ये वाली स्ट्रक्चर, ये है इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन। ठीक है, इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। हेड ऑफ femur हो गया, नेक ऑफ femur हो गया, femur बोन की नेक। उसके बाद ग्रेटर ट्रोकेंटर, ये जो वाली स्ट्रक्चर दिख रही है ये ग्रेटर ट्रोकेंटर है। ये वाली स्ट्रक्चर दिख रही है ये है लेजर ट्रोकेंटर। उसके बाद ग्रेटर और लेजर ट्रोकेंटर को मिलाने वाली लाइन या इनके बीच में जो लाइन पाई जाती है उसको बोलते हैं इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन, जो कि यहां पे मैंने लिख दी। उसके बाद ये जो आपको पूरी दिखाई दे रही है फ्रेंड ये वाली, ये है शाफ्ट, ये तो आपको पता ही है, ये क्या है, शाफ्ट है। और आपको ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है फ्रेंड, ये ये स्ट्रक्चर एक कौन सा पार्ट हो गया इसका, शाफ्ट हो गया। Next linea, linea aspera, aspera, linea aspera, ये जो आपको पार्ट दिखाई दे रहा है ना फ्रेंड, ये है लीनिया अस्पेरा, आस्पेरा या अस्पेरा, कुछ भी आप प्रोनाउंसिएशन आपके हिसाब से कर सकते हो, लीनिया आस्पेरा। उसके बाद लास्ट, नहीं लास्ट नहीं अभी और है, उसके बाद क्या बचा फ्रेंड, नेक्स्ट, उसके बाद पोपलीटियल, पोपलीटियल या popliteal, popliteal, popliteal surface, popliteal fossa का तो नाम सुना है ना फ्रेंड आपने, तो यहाँ पे ये पोपलीटियल फोसा से संबंधित है पोपटी, पोपलीटियल सरफेस, पोपलाइटियल या पोपलीटियल सरफेस, ठीक है। नेक्स्ट और बचे हैं दो पार्ट, यहां पे लिख दूं मैं, एक होता है लेजर, ए, सॉरी लेटरल कॉन्डाइल, एक होता है मीडियल कॉन्डाइल। क्या क्या काम करते हैं ये आगे बात करेंगे। तो लेटरल कॉन्डाइल फ्रेंड, ये पोस्टीरियर सरफेस है इसलिए लेटरल कॉन्डाइल इधर आएगा, मीडियल इधर आएगा, ठीक है ना। इसको यूं घुमाओगे तो लेटरल इधर आ जाएगा, मीडियल बीच। मीडियल का मतलब होता है बीच में, यानी दोनों पैरों के बीच में, और लेटरल वाली साइड इधर वाली साइड हो जाएगी। तो ये वाली जो स्ट्रक्चर है ये हो जाएगी लेटरल, तो इनको बोलते हैं lateral epicondyle, lateral sorry condyle, lateral condyle, epicondyle इनके ऊपर होते हैं पर इतना इंपॉर्टेंट रोल नहीं है इनका, कॉन्डाइल का ही रोल है। ये है लेटरल कॉन्डाइल और ये है मीडियल कॉन्डाइल। जहां पे क्या जुड़ती है फ्रेंड, नीचे कौन सी बोन आएगी, टीबिया, टीबिया जुड़ेगी नीचे। तो फ्रेंड इतने पार्ट होते हैं ये हमारी, हमारी FEMUR बोन में। एक आदमी या महिला की FEMUR बोन में ये ये पार्ट्स होते हैं, इस प्रकार के बनी होती है हमारी FEMUR बोन, और सबसे लंबी और सबसे भारी बोन होती है। तो फ्रेंड अब एक एक की बात करेंगे, उससे पहले जितना हो सके यार चैनल को सब्सक्राइब किया करो यार, है ना।
सब्सक्राइब नहीं करते यार, बढ़ी नहीं रहे सब्सक्राइब सब्सक्राइबर तो, क्योंकि सब्सक्राइबर के लिए तो सब्सक्राइबर है तभी तो मेरा मोटिवेशन रहेगा ना यार। अब आप मेरे, मैं वीडियो डालूं, कोई देखे ही नहीं, कोई लाइक नहीं करे, आप लाइक करोगे तो मुझे लगता है कि आपको मजा आ रहा है, क्लासें पसंद आ रही है, तभी तो पता चलेगा ना। मैं वीडियो डालता रहूं डालता रहूं और कोई कमेंट, मोस्ट इंपोर्टेंट चीज कमेंट, आप कमेंट करोगे उस हिसाब से मैं आगे बढ़ता रहूंगा, क्योंकि आप कमेंट करोगे तो मुझे पता लगेगा कि यार कहाँ कमी है, मुझे आगे कौन सा टॉपिक लेना चाहिए, वो आप पे डिपेंड करेगा। नहीं तो मैं तो डेली जो बीएससी नर्सिंग का या GNM का कोर्स है उस हिसाब से मैं चलता रहूंगा, और ये तो मेरा डेली का काम है, पढ़ाता रहूंगा मैं तो। पर आपके फायदे के लिए अगर कोई चीज है तो वो है आप कमेंट करके बताओगे तब जाके मुझे पता चलेगा। ठीक है फ्रेंड, तो आते हैं हमारे टॉपिक पे। तो फ्रेंड सबसे पहले हम बात करेंगे head of femur. Head of femur कहां पे है भाई? हेड ऑफ FEMUR ये रहा, एकदम स्फेरिकल गोल टाइप का भाग बना हुआ है ये हेड ऑफ FEMUR. ये जो भाग है हेड ऑफ FEMUR, ये फ्रेंड कहां जुड़ता है? ये जो एसिटाबुलम है, जो मैंने फ्रेंड पिछली क्लास में पेल्विक ग्रिडल पढ़ाई थी, एसिटाबुलम। एसिटाबुलम क्या है फ्रेंड? जहां पे FEMUR का हेड फिट होता है। और एसिटाबुलम की जो लोकेशन है वो है जो इनोमिनेट बोन होती है फ्रेंड, फ्यूज्ड बोन, वहां तीन बोन जुड़ी होती है, ilium, ischium and pubis. Ilium, ischium and pubis. Ilium ऊपर से, इस्चियम नीचे से और एंटीरियरली प्यूबिस बोन या प्यूबिक बो, प्यूबिस बोन। तो ये तीनों बोन जहां जुड़ती है वहां पे एक खांच बनती है, एक आर्टिकुलेटिंग सरफेस बनती है, वो होती है एसिटाबुलम। और उसी एसिटाबुलम में इस FEMUR का हेड फिट होता है और वहां पे क्या बनता है फ्रेंड? हिप जॉइंट। क्या बनता है फ्रेंड? हिप जॉइंट। वहां पे हमारे कुल्ले का जॉइंट बनता है। क्या बनता है? हिप जॉइंट। ठीक है फ्रेंड, तो हेड से रिलेटेड तो इतनी सी बात है, हिप जॉइंट बनता है वहां पे। क्या बनता है फ्रेंड? हिप जॉइंट बनता है। FEMUR का हेड और एसिटा, FEMUR का हेड कहां फिट होता है? एसिटाबुलम। ठीक है, आगे हम बात करें नेक। नेक, नेक की बात करें फ्रेंड, हेड से जस्ट नीचे निकलती है नेक और नीचे जाके बैकवर्ड जाती है और कहां पे मिल जाती है फ्रेंड? शाफ्ट। ये पूरी शाफ्ट है, इसी शाफ्ट में आके मिलती है, इसी शाफ्ट में आके मिल जाती है नेक। और इस नेक को शाफ्ट से कौन अलग करता है फ्रेंड? देखो आप, इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन, ये जो नेक है या ये दोनों ग्रेटर ट्रोकेंटर और लेजर ट्रोकेंटर अलग कर रहे हैं, या फिर इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन भी इस नेक को शाफ्ट से अलग कर रही है। फ्रेंड मैं आपको एक बात बताऊं, अगर ओल्ड एज पेशेंट है या ओल्ड एज हो जाती है किसी व्यक्ति की या महिला की, तो उसमें जो सबसे ज्यादा चांस होते हैं femur में फ्रैक्चर के, वो इसी नेक के चांस होते हैं। क्योंकि जब ये नेक फ्रैक्चर होती है ना जब ओल्ड एज में, तो उसमें सारी ब्लड वेसल्स डैमेज हो जाती है, इसलिए उसका हीलिंग, उसकी हीलिंग नहीं हो पाती, तो बहुत ही सीरियस मामला हो जाता है। फिर बोलते हैं ना कि यार एज हो गई अब तो ऑपरेशन नहीं होगा। कई बार femur की नेक टूट जाती है, femur बोन को बेचारा बूढ़ा आदमी गिर जाता है तो उसकी femur की नेक टूट जाती है। नेक टूटने की वजह से उसकी ब्लड सप्लाई डैमेज हो जाती है, जिसकी वजह से वो हील नहीं हो पाती और उसका ऑपरेशन भी नहीं हो पाता, वो <coughs> प्रॉपर उसका ट्रीटमेंट नहीं हो पाता, तो फिर वैसे ही रहती है। तो फ्रेंड ये है नेक, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे हम बात करें नेक के बाद ये नेक होगी, उसके बाद बात करें greater trochanter and lesser trochanter. Greater and lesser trochanter, ये जो प्रोमिनेंस दिख रहे हैं बोनी प्रोमिनेंस फ्रेंड, ये है greater trochanter and lesser trochanter. Trochanter मतलब ट्यूबरोसिटी जैसा ही, जैसे पहले अपन ने क्या बात की थी अपर लिम्स में ट्यूबरोसिटी उभार, यहाँ पे भी बोनी प्रोमिनेंस, यहाँ पे भी ट्रोकेंटर का मतलब वही होता है कि बोनी प्रोमिनेंस। बोनी प्रोमिनेंस का क्या काम हो सकता है फ्रेंड? बोनी प्रोमिनेंस का दो काम है, एक तो लैंडमार्क, कि हमें फील हो जाए बाहर से कि हाँ यार इस बोन का ये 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 ग्रेटर ट्रोकेंटर है, ये लेजर ट्रोकेंटर है। दूसरा मसल्स, टेंडन्स एंड लिगामेंट का attachment, muscles, tendon and ligament का अटैचमेंट। और यहां पे फ्रेंड बात करें हम, जो ग्रेटर ट्रोकेंटर है, जो ग्रेटर ट्रोकेंटर है वो कहां पे है? सबसे पहले तो जहां नेक किससे मिलती है, ये साफ्ट है पूरी, नेक साफ्ट से मिलती है, यहां पे इधर मिलती है, यहां से साफ्ट, ये साफ्ट से मिलती है। और यही भाग कौन सा है फ्रेंड? ये ग्रेटर ट्रोकेंटर है, ये है लेजर ट्रोकेंटर। ये किससे मिल रही है? नेक साफ्ट से मिल जुलती है ये आके, ठीक है। तो यहां पे फ्रेंड बात करें हम तो ग्लूटियस, ग्लूटियल मसल, जो हम ग्लूटियल मसल होती है, कुल्ले की मसल बोलते हैं उसको, जब मसल्स पढ़ेंगे स्केलेटल तो वहां बात करेंगे, जस्ट आपको याद रखना है। जो ग्लूटियल मसल होती है उसका जो टेंडन होता है ना, उसका अटैचमेंट, टेंडन क्या करता है फ्रेंड? मसल को बोन से जोड़ता है। मसल को किससे जोड़ता है? बोन को। तो यहां पे जो मसल जोड़ेगा टेंडन, कौन सी मसल को जोड़ेगा? कौन सी मसल को जोड़ेगा फ्रेंड? हमारी ग्लूटियल मसल को। दो प्रकार की होती है gluteal muscle, medius and gluteal minimus, minimum, minimus, दो प्रकार की होती है ग्लूटियल मसल। तो वो क्या करता है, ये टेंडन है ना, इस मसल को यहाँ पे इस ग्रेटर ट्रोकेंटर में जोड़ता है, या ये ग्रेटर ट्रोकेंटर उसको एक्साइट देता है हमारे उसके पास अटैच होने के लिए, उसकी यहाँ पे अटैच होने के लिए क्या देता है, एक सरफेस या जगह प्रोवाइड करवाता है। और कौन जोड़ता है, वो टेंडन, वो टेंडन ही यहाँ पे इस मसल को जोड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें लेजर ट्रोकेंटर। लेजर ट्रोकेंटर भी फ्रेंड वही, यही बोनी प्रोमिनेंस है, ये भी क्या है, बोनी प्रोमिनेंस है। लेजर ट्रोकेंटर भी बोनी प्रोमिनेंस है। ये क्या करता है, ये भी फ्रेंड हिप मसल्स हैं, कौन सी, iliacus and psoas majus, iliacus and psoas majus, iliacus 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 and psoas majus muscle. यार मसल मैं बताऊंगा ना आपको, बाद में बताऊंगा, जस्ट याद रखना। इलियकस एंड सोस, पी से स्टार्ट होती है, S O S, P silent होता है, सोस मेजस मसल, ठीक है ना। तो ये मसल इसमें लेजर ट्रोकेंटर में आके जुड़ती है। बता दूं, नाम लिख दूं यहां, कौन सी, iliacus and psoas majus muscle, ठीक है ना। इलियकस एंड सोस मेजस या S O A S, psoas majus muscle, वो क्या करती है, इस लेजर ट्रोकेंटर पे अटैच होती है। नेक्स्ट बात करें इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन। इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन, ये जो लाइन दिखाई दे रही है फ्रेंड आपको, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन, इसको बोलते हैं इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन। क्या बोलते हैं फ्रेंड, इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन। अब ये जो इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन है किसके बीच में, देखो आप, ऊपर ग्रेटर ट्रोकेंटर है और नीचे लेजर ट्रोकेंटर है, इनके बीच में है। उधर और बात करें नेक और शाफ्ट के बीच में, मतलब एक ग्रेटर ट्रोकेंटर को भी अलग करती है, ग्रेटर ट्रोकेंटर को लेजर ट्रोकेंटर से अलग करती है और नेक को शाफ्ट से भी अलग करती है, इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन, इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन। और ये सरफेस है, ये तो मैंने ऐसे बना दी, थोड़ी सी रफ टाइप की स्ट्रक्चर होती है, रफ टाइप की स्ट्रक्चर है, it means ये भी किसी चीज का अटैचमेंट करवाएगी भाई, रफ है तो अटैचमेंट है, तो फ्रेंड ये क्या करती है, जो हमारी बॉडी का, वैसे तो बहुत सारे मसल्स और लिगामेंट का होते हैं यहाँ पर, पर मेन जो बात करें हम इलियोफिमोरल लिगामेंट, ध्यान रखना फ्रेंड, इलियोफिमोरल लिगामेंट कहां लिखूं, कहां लिखूं, यहां लिख दूं, इलियोफिमोरल लिगामेंट। ये जो इलियोफिमोरल लिगामेंट है ना फ्रेंड, हमारी बॉडी का सबसे बड़ा लिगामेंट है। क्या है? सबसे बड़ा लिगामेंट है, और वो यहां अटैच होता है, यहां बोन को बोन से जोड़ता है। कहां, किसको जोड़ेगा? FEMUR को, फिर हिप बोन से तो जोड़ेगा ना। तो ये जो लिगामेंट है इलियोफिमोरल लिगामेंट, यानी ये इलियोफिमोरल लिगामेंट मतलब FEMUR बोन को किससे जोड़ता जोड़ता है? इलियक बोन से। इलियक बोन जो कि फ्यूज्ड बोन है ना, इनोमिनेट बोन, उससे जोड़ता है। तो ये जो इलियोफिमोरल जॉइंट है वो यहाँ पे इसकी साइट होती है अटैचमेंट की, इस इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन के ऊपर, ठीक है ना, इंटरट्रोकेंटर के जो एंटीरियर एस्पेक्ट है वहां पे। और ये सबसे बड़ा क्या है फ्रेंड, सबसे बड़ा लिगामेंट है हमारी बॉडी का इलियोफिमोरल लिगामेंट, ठीक है ना। तो ये काम करता है इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन, ठीक है। उसके बाद साफ्ट की बात करें, साफ्ट, तो साफ्ट तो फ्रेंड आपको पता ही है कि साफ्ट डायफाइसिस का भाग है, और मोस्ट ऑफ दी जो वजन झेलने का काम करती है, वेट बियरिंग का काम करती है, वो साफ्ट ही करती है। तो इसमें कुछ ऐसा खास नहीं है। अब आगे बात करें लीनिया आस्पेरा, ये क्या है लीनिया आस्पेरा? ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही ना आपको फ्रेंड, ये वाली, ये है लीनिया आस्पेरा। क्या है? लीनिया आस्पेरा। क्या होता है लीनिया आस्पेरा? लीनिया आस्पेरा की बात करें तो अब यहां पे आपको चीज समझ में आएगी कि जो एक तो लीनिया आस्पेरा, एक पोप्लाइटियल या पोप्लिटियल जो सरफेस है, ये पोस्टीरियर साइड में होती है, इसलिए मैंने ये डायग्राम जो बनाया ये पोस्टीरियर साइड वाला है, यानी FEMUR का बैक वाला पोर्शन है ये, ठीक है ना, बैक वाला पोर्शन है। अगर एंटीरियर वाला पार्ट बनाता तो linea aspera and popliteal surface इसमें नहीं दिखा पाता मैं, ठीक है ना। तो जो लीनिया आस्पेरा जो सरफेस है फ्रेंड, ये रफ सरफेस है, रफ आ गई मतलब ये भी किसी चीज का अटैचमेंट करेगी, ये किसी चीज को जोड़ने का काम करेगी। तो ये भी क्या करती है, किसी चीज को जोड़ने का, यानी किसको जोड़ेगी, मसल्स को जोड़ेगी। सबसे पहले तो बात करें कि ये बैक में होती है, यानी पोस्टीरियर साइड में होती है FEMUR बोन के। ये वाला जो पार्ट है ना फ्रेंड, आपको पता है इसको क्या बोलेंगे, प्रॉक्सिमल, ये तो पता ही होगा ना, प्रॉक्सिमल ये पार्ट हो गया। ये वाला जो पार्ट है ये है डिस्टल, ये तो पता है ना आपको, ठीक है ठीक है, पता है, क्या बताते हो बार बार, सॉरी बता दिया। तो फ्रेंड लीनिया एस्पेरा पता चल गया, ये क्या करता है, रफ, रफ सरफेस है, रफ रीज है एक तरह से, यूं बोलो एक खांच होती है इस शाफ्ट में, शाफ्ट का ही पार्ट है ये, खांच होती है बैक साइड में। तो ये क्या करती है, बहुत सारी मसल्स का या लिगामेंट्स का अटैचमेंट देती है, और ये एक लैंडमार्क भी प्रोवाइड करती है सर्जन्स को, जो ओटी करते हैं ना, ऑर्थोपेडिक सर्जन, उनको क्या करती है, एक लैंडमार्क भी प्रोवाइड करवाती है कि हाँ भाई, वो फील कर लेते कि हाँ यार ये लीनिया आस्पेरा यहाँ पे है, ठीक है ना। तो ये हो गया लीनिया एस्पेरा। उसके बाद नेक्स्ट बात करें फ्रेंड, पोप्लिटियल सरफेस। यहां पे फ्रेंड क्या बनेगा, नी जॉइंट बनेगा यहां पे, और नी जॉइंट से थोड़ा सा ऊपर यानी डिस्टल पार्ट से, FEMUR बोन के डिस्टल पार्ट से थोड़ा सा ऊपर आप यहां फील करो बैक साइड में थोड़ा सा इस जॉइंट के यहां पे खांच पाई जाती है, खांच के ऊपर ये खांच तो क्या हो गई, पोप्लिटियल फोसा, और उसके ऊपर ये जो ट्रायंगुलर शेप दिखाई दे रही है आपको फ्रेंड, ये वाली स्ट्रक्चर, ये वाली जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है आपको, ये वाली स्ट्रक्चर, ये है पोप्लिटियल सरफेस, ट्रायंगुलर सरफेस है ये पोप्लिटियल सरफेस। और यहां पे क्या होता है फ्रेंड, ये आगे जाके क्या बनाती है, पोप्लिटियल फोसा। पोप्लिटियल फोसा में क्या होती है, पोप्लिटियल वेन, पोप्लिटियल आर्टरी, वहां पे जो फोसा बना होता है, खांच बनी होती है, और उसके ऊपर ही क्या होता है फ्रेंड, पटेला होता है। उसके ऊपर ही यहां पे क्या होता है, पटेला। यहां पे ये आगे जाके बनाएगी, इसके नीचे क्या बनाएगी, पोप्लिटियल फोसा, और इसके पोप्लिटियल फोसा के ऊपर ही क्या होता है, पटेला होता है। तो ये जो पोप्लिटियल, अ, सरफेस है फ्रेंड, यहां पे स्थित होती है पोप्लिटियल सरफेस। और ऐसे तो बहुत सारी चार पांच सरफेस होती है, जिसमें से ये भी एक महत्वपूर्ण सरफेस है इस FEMUR बोन में, FEMUR बोन में महत्वपूर्ण सरफेस है। और ये क्या होता है फ्रेंड, इस, अ, पोप्लिटियल फोसा में पोप्लिटियल जो सरफेस है, ये इसमें जो, अ, मैंने बताया ना कि ऊपर पटेला होता है, तो पटेला भी, पटेला भी नी जॉइंट में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जो नी जॉइंट बनता है फ्रेंड, वो बनता है FEMUR बोन से। ये जो दोनों पार्ट हैं, लेटरल कॉन्डाइल और मीडियल कॉन्डाइल, ये किससे जुड़ेंगे, टीबिया, नीचे दिखाई दे रही है ना आपको टीबिया बोन, इस टीबिया बोन से जुड़ेंगे, ठीक है, टीबिया बोन से जुड़ेंगे प्लस पटेला से भी जुड़ेंगे। पटेला क्या करता है, नी कैप, ये ऊपर होता है, सेसामोइड बोन है ये, सबसे बड़ी हमारी बॉडी की सेसामोइड बोन है पटेला, ये ऊपर से जुड़ता है, ये ऊपर मतलब एंटीरियर, आगे से, ये जो आगे नी कैप, ऊपर से क्या है, FEMUR बोन है और नीचे से टीबिया है, ठीक है। तो इस प्रकार ये जॉइंट बनता है। इस प्रकार ये कौन सा जॉइंट बन जाता है, यहाँ पे ये ऊपर आ गया, ये नीचे से, ये ऊपर से, यहाँ कौन सा जॉइंट बन जाता है, नी जॉइंट, ठीक है ना फ्रेंड। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं लेटरल कॉन्डाइल।
लेटरल कॉन्डाइल और फिर बात करेंगे मीडियल कॉन्डाइल की। लेटरल कॉन्डाइल की बात करें फ्रेंड, ये वाली जो सरफेस है, ये क्या सरफेस, ये जो पूरी आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है ये वाली, यहाँ पे क्या होती है, ये आर्टिकुलेटिंग सरफेस है। यहाँ पे क्या जुड़ता है, टीबिया, टीबियल बोन, यहाँ पे भी टीबियल बोन। फिर फिबुला नहीं जुड़ती कि भाई, फिबुला नहीं जुड़ती, फिबुला नहीं जुड़ती, फिबुला टीबिया से जुड़ जाती है। फिबुला आगे बात करेंगे जब टीबिया फिबुला पढ़ेंगे। जैसे मान लो ये, ये है टीबिया और ये फिबुला, फिबुला ऐसे जुड़ जाती है, ऐसे जुड़ जाती है। और यहाँ पे ऊपर ये दो, दो जो सरफेस है ना, जिसमें क्या जुड़ेगा, लेटरल कॉन्डाइल और मिडिल कॉन्डाइल, ये किस पे जुड़ जाती है, टीबिया पे जुड़ जाती है। और फिबुला, फिबुला टीबिया से जुड़ती है। और यहाँ पे क्या बनता है, नी जॉइंट बनता है, ठीक है। यहाँ पे फ्रेंड बात करूं मैं लेटरल कॉन्डाइल की, तो जो लेटरल कॉन्डाइल है, लेटरल कॉन्डाइल है वो आगे क्या करता है, जैसे टीबिया से जुड़ेगा ना, तो जो वजन है ना, वैसे तो वजन इस, ये झेलता है बेचारा, पर ये क्या है आगे फिर ट्रांसफर कर देता है किस पे, टीबिया पे। वैसे तो ज्यादा वजन हमारी FEMUR BONE पे पड़ता है, कोई भी अपन कोई चीज उठाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो ज्यादातर वजन इसमें FEMUR में, कोई भी चीज वजन उठाते हैं तो FEMUR BONE पे सबसे ज्यादा, इसलिए जो सबसे हैवीएस्ट एंड सबसे लॉन्गेस्ट बोन है, सबसे हैवी है, बहुत हैवी कौन, हमारी FEMUR BONE. जो लेटरल कॉन्डाइल है फ्रेंड, लेटरल कॉन्डाइल है वो इस मिडिल कॉन्डाइल से चौड़ा होता है, क्योंकि ज्यादातर जो पार्ट है टीबिया का वो इसी लेटरल कॉन्डाइल से जुड़ा हुआ होता है, लेटरल कॉन्डाइल से। और यहाँ पे भी, यहाँ पे पूरा क्या है फ्रेंड, यहाँ पे नीचे में बात करूं तो पूरी यहाँ पे पूरी क्या जुड़ेगी, टीबिया, और यहां से क्या जुड़ती है, फिबुला इधर ऐसे जुड़ती है। तो ये क्या बनता है यहाँ पे, और फिर ये तो हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया, फिर उसके बाद यहाँ पे ये देखो, ये इधर जुड़ गया, और यहाँ पे ही, यहाँ पे ही ये कवर बना देता है कौन, यहाँ पे ही ये कवर कौन बनाता है, पटेला। ये क्या बना देता है, पटेला। पटेला यहाँ पे कवर बना देता है, और ये लिगामेंट ऐसे जुड़ जाते हैं, और यहाँ पे बन जाता है नी ज्वाइंट। क्या बन जाता है फ्रेंड, नी ज्वाइंट। तो ये है friend femur bone. Femur bone में थोड़ा सा मैं यहाँ नेक की बात करूं ना फ्रेंड, तो जो जब यहाँ पे हिप ज्वाइंट बनता है तो नेक का लगभग आधा पार्ट यहां तक का भाग, ये, ये वाला जो पार्ट है ना, ये किसके अंदर ही रहता है, इस ज्वाइंट में रहता है। जो अंदर धसता है ना, हिप ज्वाइंट बनता है, तो नेक का लगभग आधे से ज्यादा भाग इसी के अंदर रहता है, हिप ज्वाइंट के अंदर। तो फ्रेंड ये थी FEMUR BONE.
आशा करता हूं कि समझ में आया होगा यार। इसके साथ साथ FEMUR बोन तो पढ़ी ली, साथ साथ में थोड़ा सा टॉपिक पटेला का भी। पटेला वैसे मैंने बता दिया, पटेला नी कैप होती है, ठीक है। और किसमें दसा रहता है ये पटेला, नीचे टेंडन्स होते हैं, टेंडन्स में धसा हुआ होता है। कौन सा टेंडन्स होता है वो भी मैं बात बताऊं आपको। टेंडन्स की बात करें तो क्वाड्रिसेप फिमोरलिस मसल्स को जो जोड़ता है, क्वाड्रिलिस फिमोरलिस मसल्स को जो टेंडन जोड़ता है वो उस पे दसा होता है ये पटेला। और क्या बनाता है, नी कैप बनाता है, ऊपर से ये प्रोटेक्ट करता है हमारे इस नी जॉइंट को। और इसके अंदर जो भी टिश्यू होते हैं नीचे उसको क्या करता है पटेला, किसको, ये पटेला उसको प्रोटेक्ट करता है, अंदर जो टिश्यू होते हैं उनको, ठीक है ना। तो पटेला में कुछ खास नहीं था। तो आगे हम कल बात करेंगे टीबिया एंड फिबुला की। तो यहां तक तो हो गया ना। और खास तो मेन तो FEMUR बोन है। मेन ध्यान रखना कि पटेला है ना वो कौन सी बोन है फ्रेंड, सेसामोइड, सेसामोइड बोन है हमारी बॉडी की सबसे बड़ी सेसामोइड बोन। कोई पूछे आपसे सेसामोइड का एग्जांपल क्या है, पटेला बोन। सेसामोइड एग्जांपल पूछे कोई आपसे तो क्या बोलोगे, पटेला बोन। तो फ्रेंड ये हो गई femur. मैंने तो कर दिया मेरा काम, अब आपका काम बाकी है, ठीक है ना। और नी जॉइंट कैसे बनता है पता चल गया ना आपको, FEMUR बोन, पटेला, टीबिया, तीनों मिलके नी जॉइंट बनाते हैं, ठीक है। ऐसे ऊपर से femur, नीचे से, ऊपर से पटेला, नीचे से टीबिया, ठीक है। फिबुला का कोई रोल नहीं, फिबुला तो साइड में जुड़ती टीबिया से। तो फ्रेंड कैसी लगी क्लास कमेंट करके जरूर बताना। कोई कुछ मुझे सुधार करना हो, वॉइस में सुधार करना हो, समझाने के तरीके में सुधार करना हो, कुछ राइटिंग में, डायग्राम में, कुछ भी आपको जहां भी दिक्कत आ रही हो तो कमेंट करके बताओ। आप कमेंट नहीं करोगे तो मैं सुधार नहीं कर पाऊंगा। तो फ्रेंड अब लेते हैं विदा, थोड़ा सा काम है, ड्यूटी जाना है, ड्यूटी जाना है, ठीक है ना। तो फ्रेंड मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, टीबिया लेके आएंगे, टीबिया कोशिश करेंगे टीबिया फिबुला दोनों ही पढ़ा लें, पूरी भी पढ़ा दे अगर टाइम मिल जाएगा तो, tibia fibula, tarsal, metatarsal and phalanges, ठीक है ना। फिर हमारी बोन कंप्लीट हो जाएगी, फिर मजा आएगा, जॉइंट पढ़ाएंगे, फिर कौन कौन से जॉइंट्स होते हैं हमारी बॉडी में, ठीक है ना फ्रेंड। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye, love you, take care.